आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से राज्यों के गृह मंत्रियों के चिंतन शिविर को संबोधित करेंगे। दो दिन का यह चिंतन शिविर कल से हरियाणा के सूरजकुंड में शुरू हो रहा है। राज्यों के गृह सचिव और पुलिस महानिदेशक, केंद्रीय सशस्त्र बलों और केंद्रीय पुलिस संगठनों के महानिदेशक भी इस शिविर में भाग लेंगे। शिविर में राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य को ध्यान में रखते हुए आंतरिक सुरक्षा से संबंधित नीति निर्माण पर मंथन किया जाएगा। सहकारी संघवाद की भावना से प्रेरित इस शिविर का उद्देश्य केंद्र और राज्य स्तर पर विभिन्न पक्षों के बीच योजनाओं के क्रियान्वयन में और अधिक तालमेल बनाना है। चिंतन शिविर में पुलिस बलों के आधुनिकीकरण, साइबर अपराध की चुनौतियों से निपटने, आपराधिक न्याय प्रणाली में सूचना प्रौद्योगिकी के बढ़ते उपयोग, भूमि सीमा प्रबंधन, तटीय और महिला सुरक्षा तथा मादक पदार्थों की तस्करी जैसे मुद्दों पर विचार विमर्श होगा। पांच दिवसीय दीपावली पर्व के अंतर्गत आज गोवर्धन पूजा और अन्नकूट उत्सव मनाया जा रहा है। इस त्योहार का भारतीय लोक जीवन में बहुत महत्व है। ये पर्व प्रकृति के साथ मानव के सीधे संबंध को बताता है। परंपरानुसार इस पर्व की अपनी मान्यता और लोक कथा है, जिसमें गोवर्धन पूजा में गोधन अर्थात गायों की पूजा की जाती है। लोक संस्कृति के इस पर्व का संबंध इंद्र, वर्षा, गोवर्धन पर्वत, गाय और भगवान कृष्ण से भी जोड़ा जाता है। गोवर्धन और अन्नकूट पर्व के अवसर पर प्रदेश में पर्यावरण संरक्षण को लेकर भोपाल में राज्य स्तरीय कार्यक्रम आयोजित किया गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रकृति के प्रति कृतज्ञता प्रकट करने के उद्देश्य से आयोजित गोवर्धन पूजा के माध्यम से हमें जन जन को वृक्षारोपण, गोवंश के संरक्षण और प्राकृतिक खेती के लिए प्रेरित करना है। शिवपुरी में आज गोवर्धन की पूजा परंपरा के अनुसार हर्षोल्लास के साथ की जा रही है। इस दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में पशुधन की पूजा की गई। वहीं टीकमगढ़, गुना, बैतूल, नर्मदापुरम और जबलपुर सहित प्रदेश के विभिन्न जिलों में गोवर्धन पूजा पर कई कार्यक्रम आयोजित किए जाने के समाचार मिले हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में विकास गतिविधियां और जन कल्याणकारी योजनाओं का क्रियान्वयन बेहतर स्वरूप में हो रहा है। हमें प्रदेशवासियों के जीवन स्तर में बदलाव लाने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करना है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में उन्नीस दशमलव सात छह प्रतिशत की विकास दर दर्ज कराई गई है। सकल घरेलू उत्पाद दो सौ प्रतिशत बढ़ा है। प्रदेश की अर्थव्यवस्था ग्यारह लाख पचास हजार करोड़ की है और कैपिटल एक्सपेंडिचर अड़तालीस हजार करोड़ से अधिक का है। श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में विकास गतिविधियों का क्रियान्वयन तेजी से हो रहा है। मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान में ऐसे पात्र अड़सठ लाख पात्र हितग्राहियों को जोड़ा जा चुका है, जिन्हें अब तक इन योजनाओं का लाभ नहीं मिला है।
राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देश में अब तक दो सौ उन्नीस करोड़ सत्तावन लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पिछले 24 घंटों में छियानवे हजार से अधिक टीके लगाए गए। इसी दौरान 830 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। इस समय इक्कीस हजार छह सौ सात लोगों का इलाज चल रहा है। स्वस्थ होने की दर अट्ठानवे दशमलव सात सात प्रतिशत है। देश में अब तक नब्बे करोड़ से अधिक नमूनों की जांच की जा चुकी है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने प्रो लीग मैचों के लिए हरमनप्रीत सिंह को हॉकी टीम का कप्तान नियुक्त किया है और मनप्रीत सिंह को उप कप्तान बनाया गया है। भारत अपना पहला मैच 28 अक्टूबर को न्यूजीलैंड के साथ खेलेगा और 30 अक्टूबर को उसका सामना स्पेन से होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में आज भारत के साथ जम्मू कश्मीर का विलय दिवस मनाया जा रहा है। आज ही के दिन उन्नीस सौ सैंतालीस में जम्मू कश्मीर के तत्कालीन महाराजा हरि सिंह ने भारत का हिस्सा बनने के विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद का कार्यभार संभाल लिया है। उन्होंने 19 अक्टूबर को अध्यक्ष पद के चुनाव में पार्टी सांसद शशि थरूर को हराया था। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महान स्वतंत्रता सेनानी और भारतीय पत्रकारिता के पुरोधा गणेश शंकर विद्यार्थी की जयंती पर उन्हें नमन किया। साहित्य अकादमी भोपाल द्वारा वर्ष 2021 के लिए प्रदेश की छह बोलियों मालवी, निमाड़ी, बघेली, बुंदेली, भीली और गोंडी के साहित्यिक कृति पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप फुटबॉल के सेमीफाइनल में आज गोवा के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में स्पेन का मुकाबला जर्मनी से होगा। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।